ठीक है, तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं टॉपिक कहाँ से, मसल्स के structure से। और बाय द वे जब structure की बात हो रही है तो आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे स्केलेटन सिस्टम के बारे में पढ़ना है, राइट। तो देखिए इधर structure ऑफ मसल्स के बारे में। तो हमारे पास अगर ये बोन्स है तो बोन के साथ यहाँ पे अटैच्ड होता है कौन, यहाँ पे अटैच्ड होगा ये मसल्स, ठीक है। और बाय द वे मसल्स अपने आप में एक प्लूरल वर्ड है क्योंकि ये बहुत सारे मसल फाइबर से मिलकर बनता है, है ना। और मसल फाइबर या मायोफाइब्रिल मैंने कल बताया था क्या होता है, मसल सेल को हम क्या बोलते हैं, मायोफाइब्रिल बोलते हैं या मायोफाइबर ना। अब मुझे बताओ कि मसल्स कहाँ पे अटैच्ड होती है, बोन के साथ। तो कौन होता है जो मसल्स को बोन के साथ जोड़ने का काम करता है? तो यहाँ पे क्या होता है, टेंडन। क्या होगा, टेंडन। तो टेंडन का काम क्या होता है, टेंडन का काम क्या होता है, मसल्स को बोन के साथ जोड़ना। ये जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनको बहुत अच्छे से पता होगा क्योंकि मसल्स को बोन से हटाने में बहुत ताकत लगती है। तो उसके बीच में जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग मतलब कनेक्शन जो बना रहा है वो क्या है, टेंडन। और टेंडन के अंदर बेसिकली अभिमन्यु जी होते हैं कोलेजन फाइबर, एंड जो कोलेजन फाइबर होते हैं वो काफ़ी हम बोल सकते हैं कि स्ट्रॉन्गेस्ट फाइबर की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं मसल्स के बारे में। तो आपको नहीं लग रहा है कि इस मसल्स के चारों तरफ एक लेयर बनी हुई है, है ना। और मसल्स के ऊपर ये जो लेयर होती है इसको बोलते हैं पेरी, क्या बोलेंगे, पेरीऑस्टियम। तो ये वाला हो जाएगा कौन सा, पेरीऑस्टियम तो बोन होता है बेटा, पेरी, चलो अभी मुझे याद आ जाएगा। अच्छा इधर देखो आप, ये इस तरह से आपको मसल्स के अंदर इस तरह से आपको पार्टीशन देखने को मिलेगा, है ना। बाय बेसिकली ये क्या है, इनको बोलते हैं फैसिकल्स। और ये फैसिकल्स के अंदर कौन है, इस तरह से फिर से आपको देखने को मिलेंगे बंडल्स ऑफ मायोफाइब्रिल। तो इसमें ये जो रेड कलर है, ये रेड कलर क्या हो जाएगा, इसको बोला जाएगा मायोफाइब्रिल या मसल सेल आप बोल सकते हो समझने के लिए। तो ये यहाँ पे हो जाएगी मसल सेल्स। अच्छा, मसल सेल का मेम्ब्रेन क्या होता है, सार्कोलेमा, ये हमने पिछली क्लास में डिस्कस किया था। अच्छा, आपको नहीं लग रहा कि बहुत सारे मायोफाइब्रिल आपस में मिलके एक रेड कलर वाला बंडल बना रहे हैं, और इस रेड कलर के बंडल के ऊपर आपको एक रेड कलर की कवरिंग दिखाई दे रही है, और इस कवरिंग को हम बोलते हैं एंडोमाइसियम। इसको क्या बोला जाएगा, एंडोमाइसियम। अब आप देख रहे हो तो बहुत सारी मायोफाइब्रिल की जो बंडल है ओवरऑल रेड रेड बंडल आपस में मिलके एक ग्रीन कलर का बंडल बना रहे हैं, और इन ग्रीन कलर के बंडल को हम बोलते हैं क्या, फैसिकल। ग्रीन कलर के बंडल को क्या बोला जाएगा, फैसिकल। और आपको नहीं लग रहा है कि फैसिकल के ऊपर भी एक ग्रीन कलर की कवरिंग आपको दिखाई दे रही है, दिस वन. तो इस कवरिंग को हम लोग क्या बोलते हैं? दिस इज एपीमाइसियम। नहीं, गलत बोल दिया, इसको बोलते हैं पेरीमाइसियम, पेरीमाइसियम, ठीक है। और फैसिकल्स की कवरिंग को क्या बोला जाएगा? पेरीमाइसियम। अब आपको नहीं लग रहा है कि बहुत सारे फैसिकल मिलके फिर एक बंडल बन रहा है और उस बंडल का नाम हम मसल्स दे रहे हैं, और फाइनली मसल्स के ऊपर भी आपको एक कवरिंग दिखाई दे रही है, है ना। और इसको बोला जाएगा क्या? सबसे ऊपर होता है कौन सा? एपीमाइसियम, एपीमाइसियम। तो इसको ऐसे याद रख लेना, एपी मतलब सबसे बाहर, एंडो मतलब सबसे अंदर वाला, और उसके बीच में क्या हो जाएगा? पेरीमाइसियम, ठीक है। अब मुझे बताइए कि मसल्स के कभी भी अंदर ब्लड सप्लाई होती है क्या? हाँ होती है, मसल्स के अंदर तो होती है, बट हम बोलेंगे फैसिकल्स के अंदर कभी भी ब्लड सप्लाई आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो एग्जैक्टली इस मसल्स के अंदर ब्लड सप्लाई है कहाँ पे, या न्यूरॉन्स एग्जैक्टली है कहाँ पे, तो वो यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। ये फैसिकल दिखाई दे रहा है, this is one more fascicle, ये एक और फैसिकल हो गया, और फिर ये एक और फैसिकल हो गया। तो आपको नहीं लग रहा है कि फैसिकल्स के बीच में कुछ जगह है? फैसिकल्स के बीच में क्या बन गया? कुछ स्पेस बन गया। ये जो ब्लू कलर का स्पेस आपको दिखाई दे रहा है, इस ब्लू कलर के स्पेस में एक्चुअली प्रेजेंट होती है क्या? ब्लड वेसल्स और न्यूरॉन यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेजेंट होता है इसमें ब्लड वेसल्स। तो एग्जैक्टली ब्लड वेसल्स की सप्लाई कहाँ पे देखने को मिलेगी आपको? फैसिकल्स की आउटर मेम्ब्रेन, मतलब पेरीमाइसियम के बाहर। और फिर यहाँ से ऑक्सीजन को अंदर ले जाने की जिम्मेदारी किसकी? मायोग्लोबिन की। जिस तरह से ब्लड में हीमोग्लोबिन होता है, है ना, तो वैसे ही मसल्स का अपना एक इंडिविजुअल हीमोग्लोबिन होता है, जिसको हम बोलते हैं क्या? Myoglobin. Myo stand for muscles, है ना, मसल्स का हीमोग्लोबिन मायोग्लोबिन। तो ये कहानी कंप्लीट हो गई, कोई परेशानी इसमें? फैसिकल क्या होता है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट हम काम, काम करते हैं। कल हम लोगों ने स्केलेटन मसल्स के बारे में पढ़ा था। स्केलेटन मसल्स के अंदर डार्क और आ, क्या प्रेजेंट होते हैं? लाइट बैंड प्रेजेंट होते हैं, तो उनका स्ट्रक्चर बनाते हैं हम लोग। तो जैसे ये हमारे पास मसल फाइबर हो गया, और स्केलेटन मसल्स के अंदर ये क्या होता है? मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, है ना। इसमें एक से ज़्यादा न्यूक्लियस होते हैं, और ये एक से ज़्यादा न्यूक्लियस प्रेजेंट होना, और इस सेल को फिर क्या बोला जाएगा? सिनोसिटिक सेल बोला जाएगा, है ना, जो एक्चुअल में सेल के फ्यूजन से बना है, सिनोसिटिक सेल नहीं, सिंसिटियल सेल क्या बोलते हैं? हाँ, S Y N, syn, syn, syncytial cell. अच्छा, इसके अंदर ये क्या दिखाई दे रहे हैं आपको? डार्क बैंड दिखाई दे रहे हैं, फिर लाइट बैंड, फिर अगेन क्या हो गए? डार्क बैंड, फिर लाइट, फिर डार्क, फिर लाइट, फिर डार्क, फिर लाइट, फिर अब एक इंपॉर्टेंट बात याद रखना कि जो लाइट बैंड होते हैं वो एक्चुअल में आ, उसके बीच में से एक डार्क लाइन गुजरती है और इस डार्क लाइन को बोला जाता है क्या? जेड लाइन। ये क्या है? जेड लाइन। ये भी क्या है? जेड लाइन। ये भी क्या है? जेड लाइन। ये भी क्या है? जेड लाइन। तो जेड लाइन एग्जैक्टली कहाँ से क्रॉस हो रही है? है जो लाइट वाला जो बैंड है उसके बीच में से क्रॉस हो रही है और दो जेड लाइन के बीच के डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं? सार्कोमियर। और पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि मसल्स का फंक्शनल यूनिट क्या होता है? सार्कोमियर। मसल्स का फंक्शनल यूनिट क्या होता है? Sarcomere, right. And sarcomere exactly क्या है? दो जेड लाइन के बीच का डिस्टेंस होता है। और बाय द वे जब मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन होगा तो बेटा ये डिस्टेंस कम हो जाएगा। एंड सार्कोमियर की लेंथ अगर कम दिखाई दे रही है मसल मतलब मसल्स ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में है ना। तो यहाँ से हम डायग्राम देखते हैं इसका। अच्छा, अब मुझे बताओ कि ये एक्टिन जो होते हैं, ध्यान रखना कि पतले फाइबर होते हैं, और मायोसिन जो होते हैं वो क्या होते हैं? मोटे फाइबर होते हैं। तो मोटे फाइबर कौन? मायोसिन। एक्टिन क्या होते हैं? पतले फाइबर। मोटे फाइबर कौन? मायोसिन। और एक्टिन क्या होते हैं? पतले फाइबर। और आपको नहीं लग रहा है कि इसके अंदर एक्टिन जो है वो कुछ मायोसिन को ओवरलैप करते हुए दिखाई दे रहा है? एक्टिन जो पतले फाइबर है वो मायोसिन को कुछ आपको इस तरह से ओवरलैप करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कोई बात नहीं, इधर देखो, ये फिर से ओवरलैप करते हुए दिखाई देगा आपको। दिस इज अगेन एक्टिन, ये एक और एक्टिन एंड ये एक और एक्टिन। तो यहाँ पे एक्टिन जो है वो मायोसिन को क्या करते हुए दिखाई दे रहा है? क्रॉस करते हुए दिखाई दे रहा है। नहीं समझ आया, एक और डायग्राम बनाते हैं। तो ये मोटे फाइबर किसके हैं? मायोसिन के फाइबर को मोटे फाइबर हो गए। एंड पतले फाइबर कौन से होते हैं? एक्टिन फाइबर हो गए। और ज़रा आप ध्यान से देखिए तो आपको एक्टिन जो है इस तरह से मायोसिन का कुछ पार्ट ओवरलैप करते हुए दिखाई देते हैं। तो कुछ लोग कभी-कभी इसको ओ जोन भी बोलते हैं। O stand for overlapping zone. और फिर से यहाँ पे देखो ये थिक फिलामेंट क्या होंगे? थिक फिलामेंट होंगे कौन से? मायोसिन फिलामेंट। फिर से वापस ये हो गया मायोसिन फिलामेंट, है ना। और फिर से ये यहाँ पे मायोसिन फिलामेंट। चलो अब काम के मुद्दे की बात करते हैं। तो आप मायोसिन को पकड़ लो, है ना, शुरुआत यहाँ से करना। मायोसिन से लेकर मायोसिन तक का जो पोर्शन है उसको मार, मार्किंग कर दो आप यहाँ पे। तो ये मायोसिन है और ये एक और मायोसिन है, ठीक है। तो मायोसिन से मायोसिन तक का जो पार्ट होता है इसको बोलते हैं डार्क बैंड। क्या बोल देंगे इसको? डार्क बैंड। क्यों बोलोगे आप डार्क बैंड? क्योंकि कॉमन सेंस की बात है बेटा। देखो अब इस पोर्शन को नोटिस करो आप, यहाँ से लेकर यहाँ तक का पोर्शन, एक आपके पास पतला पेपर है और एक आपके पास मोटा पेपर है, ठीक है, थिक पेपर है और एक थिन पेपर है। दोनों में से आप लाइट पास कीजिए तो कॉमन सेंस की बात है कि पतले पेपर में से आराम से लाइट क्रॉस हो जाएगी और मोटे में पेपर में से लाइट इजीली क्रॉस नहीं हो पाएगी। आप थोड़ा सा अपना माथा लगाएँ और आप इस वाले पोर्शन में और इस वाले पोर्शन में ऊपर यहाँ पे टॉर्च लगा दें, इस तरफ भी और इस तरफ भी। तो कॉमन सेंस की बात है कि मायोसिन मोटे फाइबर हो, वहाँ से अगर लाइट जो जब क्रॉस होगी भी नहीं बेसिकली, तो ये जो बैंड है आपको कैसे दिखाई देंगे, डार्क बैंड दिखाई देंगे। और ऐसा पोर्शन सर्च कीजिए जहाँ पे सिर्फ ओनली एक्टिन प्रेजेंट है। अगर सिर्फ एक्टिन प्रेजेंट है तो एक्टिन तो थिन फिलामेंट होते हैं और इसमें से जो लाइट है वो क्या होगी, इजीली क्रॉस हो जाएगी, और इजीली क्रॉस होगी तो इसको क्या बोला जाएगा, लाइट बैंड बोला जाएगा। तो ये वाले बैंड कौन से होंगे, दिस इज डार्क बैंड, और ये वाले कौन से हो जाएंगे, लाइट बैंड। अब जरा ध्यान से देखिए, डार्क बैंड एक्चुअल में किसके बने हुए हैं, एक्टिन के कि मायोसिन के, कि दोनों के? दोनों के बने हुए ना। एंड दोनों मतलब क्या हो जाएगा, हेटेरो की आइसो, और हेटेरो को क्या हम एनआईसो भी बोल सकते हैं? हाँ, तो यहाँ पे डार्क बैंड को हम लोग और क्या बोलते हैं, E band, and A stand for anisotropic band, जो यहाँ पे एक्टिन एंड मायोसिन दोनों का बना हुआ है। अब जरा लाइट बैंड को ध्यान से देखिए आप, लाइट बैंड तो बेटा सिर्फ और सिर्फ एक्टिन का बना हुआ है, एंड सिर्फ एक्टिन का बना हुआ है, दैट्स वाई इसको बोलते हैं isotropic band, and isotropic band stand for I band, है ना। और ये सिर्फ किसका बना होगा, ये बना होता है ओनली एक्टिन बैंड का। चलो नहीं आया समझ में, इधर देखिए वापस, और आप मायोसिन को मायोसिन तक पकड़ लीजिए, मायोसिन से लेकर मायोसिन तक का बैंड, ठीक है, मायोसिन से लेकर मायोसिन तक का मार्जिन बना दीजिए आप, ठीक है। अब मायोसिन से लेकर मायोजिन, मायोसिन तक का, क्योंकि ये थिक फिलामेंट है बेटा, तो इसमें से लाइट जो है वो इजीली क्रॉस नहीं होगी, और लाइट जब इजीली क्रॉस नहीं होगी तो ये बैंड आपको कैसे दिखाई देंगे, डार्क बैंड दिखाई देंगे, क्योंकि वो एक्टिन और मायोसिन दोनों के बने हुए, दोनों मतलब ये क्या हो जाएगा, एनआईसोट्रॉपिक बैंड हो जाएगा। तो आ-, इसको हम लोग और क्या बोलते हैं, ई बैंड भी बोलते हैं। अब आगे और देखो, एक ऐसा पार्ट सर्च कीजिए जो सिर्फ यहाँ पे एक्टिन का बना हो, तो दो डार्क बैंड के बीच में क्या होता है, दो डार्क बैंड के बीच में क्या होता है, लाइट बैंड होता है। एंड सिंस लाइट बैंड जो है वो सिर्फ किसका बना हुआ है, है सिर्फ एक्टिन का बना हुआ है ना, हाँ, और एक्टिन भी कैसे, थिन फिलामेंट है, तो ये वाला जो पोर्शन है वो आपको कैसा दिखाई देगा, लाइट बैंड, और या फिर इसको बोलते हैं हम क्या, आई बैंड। बताइए कोई परेशानी यहाँ तक, बताइए कोई परेशानी, आसान था। अच्छा, अब मैंने आपको बोला था कि जो लाइट बैंड होता है, इस लाइट बैंड के बीच में से एक डार्क लाइन निकलती है, और इस डार्क लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, जेड लाइन। तो ये आपको लाइट बैंड दिखाई दे रहा है, और इस लाइट बैंड के बीच में से यहाँ से क्या निकल रहा है, इसके बीच में से एक डार्क लाइन दिखाई दे रही है, और डार्क लाइन जो है वो जिग, जिग जैग दिखाई देगी, हालांकि जेड स्टैंड फॉर जिग जैग नहीं होता है, ठीक है, वो साइंटिस्ट का नाम है कुछ, हाँ जुए जुए सर, पता नहीं कुछ नाम होता है, ठीक है। तो ये भी जेड लाइन। फिर से वापस देखो, लाइट बैंड के अंदर क्या होता है, एक डार्क लाइन होती है, है ना, और इस डार्क लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, जेड लाइन बोलते हैं। और दो जेड लाइन के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, सार्कोमियर, जो मसल्स का क्या है, फंक्शनल यूनिट हो जाता है। यहाँ तक बताइए कोई परेशानी, आसान था, ठीक है। अच्छा, अब जरा ध्यान से आप देखिए डार्क बैंड को। डार्क बैंड के अंदर बेटा आपको ऐसा पोर्शन भी दिखाई दे रहा है जहाँ पे एक्टिन और मायोसिन एक दूसरे को ओवरलैप करते हुए, ये वाला पोर्शन ओवरलैप करते हुए, ये वाला पोर्शन भी ओवरलैप करते हुए दिखाई दे रहा है। पर ये बीच में ऐसा पोर्शन है जहाँ पे सिर्फ मायोसिन प्रेजेंट है, जहाँ पे एक्टिन उसको ओवरलैप करते हुए नहीं है। तो एक कॉमन सेंस यूज़ कीजिए, आप अगर एक टॉर्च यहाँ पे लगा रहे और एक टॉर्च आप यहाँ पे लगा रहे, तो क्योंकि बेटा यहाँ पे एक्टिन और मायोसिन दोनों हैं, तो बेटा ये डार्क में ज़्यादा डार्क दिखाई देगा, डार्क में सबसे ज़्यादा डार्क दिखाई देगा। और क्योंकि यहाँ पे सिर्फ मायोसिन है ना बेटा, तो इसलिए वो डार्क में थोड़ा कम डार्क दिखाई देगा। तो क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ, डार्क के अंदर एक लाइट जोन होता है, डार्क के अंदर एक लाइट जोन होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एच जोन, हैंसन जोन, है ना। तो ये डार्क के अंदर क्या होता है, लाइट जोन, और इस एच जोन को बोला जाता है क्या, हैंसन जोन या एच जोन। और एच जोन को हम क्या यहाँ पे लाइट नहीं, लाइट बैंड नहीं वर्ड यूज़ करना है, लाइट जोन बोल रहे हैं। और ये ओनली किसका बना हुआ है, ये ओनली मायोसिन का बना हुआ है, है ना। अब इसके बिल्कुल मिड में से एक मायोसिन होता है, मायोसिन के बिल्कुल मिड में से एक और लाइन गुजरती है जिसको हम बोलते हैं M line, myosin M line. Myosin के बीच में से एक यहाँ पे डार्क लाइन निकलती है जिसको हम बोलते हैं क्या, एम लाइन। ये रेड कलर क्या है, दिस इज एम लाइन। ये रेड कलर क्या है, this is M line, M line. वैसे बड़ा आसान है याद करना, देखो डार्क बैंड के अंदर लाइट जोन, लाइट जोन के अंदर डार्क लाइन, एम लाइन। क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने, डार्क बैंड के अंदर क्या था, लाइट जोन था, जिसको हमने क्या बोला था, एच जोन बोला था। और इसके बीच में एक डार्क लाइन थी जिसको हम लोग अब क्या नाम दे रहे हैं, एम लाइन बोल रहे हैं, ठीक है। उल्टा कर दो इसमें। अच्छा, जो लाइट बैंड था, लाइट बैंड के बीच में क्या था, डार्क लाइन थी, उल्टा कर देना मतलब इसके बीच में क्या था, यहाँ से डार्क लाइन निकलती है और इस डार्क लाइन को हमने क्या बोला था, जेड लाइन बोला था। बताइए कोई परेशानी है ना। ये स्ट्रक्चर याद रखना, क्योंकि अगर ये आपको नहीं पता है तो आप मसल्स का कॉन्ट्रेक्शन नहीं पढ़ सकते हो बेटा आगे, है ना। अब इसके बाद हम शुरू, शुरू करते हैं कौन सा, एक्टिन और मायोसिन के बारे में क्या डिस्कस करेंगे, एक्टिन और मायोसिन का स्ट्रक्चर पढ़ते हैं। तो एक्टिन जो है वो कैसे होते हैं? थिन फिलामेंट की थिक फिलामेंट? थिन फिलामेंट होते हैं। और बाय द वे एक्टिन बेटा खुद एक सिंगल प्रोटीन का बना ही नहीं होता है, उसके अंदर बहुत सारी प्रोटीन होती है। कौन कौन सी बता सकते हैं? एक्टिन अपने आप में एक प्लूरल वर्ड है बेटा, सिंगुलर नहीं होता है। मैं इस डायग्राम को नहीं मिटाऊँगी क्योंकि इसकी ज़रूरत पड़ेगी अभी। चलो हाँ बताएँ। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे थिन फिला, थिन फिलामेंट या फिर जिनको हम और बोल सकते हैं क्या, एक्टिन फिलामेंट। फिर मैं आपको पढ़ाऊंगी यहाँ पे सेकेंड थिक फिलामेंट, जिनको हम बोलते हैं मोटे मायोसिन फिलामेंट और मायोसिन फिलामेंट। तो एक्टिन बेटा खुद एक्चुअल में तीन प्रोटीन से मिलकर बनता है। एक उसके अंदर होता है F actin, F stand for filamentous, दूसरा होता है ट्रोपोमायोसिन, क्योंकि आप जानते हो कि बेटा आगे जाके एक्टिन किसके साथ जुड़ेगा, मायोसिन ना, मायोसिन एक्टिन जो है किसके साथ जुड़ेगा, तो एक्टिन के अंदर कोई तो ऐसा होना चाहिए जो उसको ले जाके मायोसिन के साथ जोड़े, तो उस यूनिट को हम क्या बोलते हैं, ट्रोपोमायोसिन बोलते हैं। और जब मसल्स रिलैक्स स्टेज में होती है तब तो एक्टिन मायोसिन के साथ नहीं जुड़ना चाहिए ना, तो कोई तो ऐसा होना चाहिए जो एक्टिन को मायोसिन के साथ रिलैक्स स्टेज में जोड़ने से रोके, और वो कौन होता है, ट्रोपोनिन होता है। तो यहाँ पे टोटल तीन प्रोटीन होती है। क्या क्या नाम बोला बोलो मैंने, यहाँ पे एक हमने बोला F actin, and F actin stand for filamentous actin, filamentous actin. ये एग्जैक्टली कुछ ऐसा बनता है, देखो इसको बोलते हैं ग्लोबुलर एक्टिन, ग्लोबुलर बोल दो या फिर जी एक्टिन बोल दो, एक ही मतलब है। और ये इसका मोनोमेरिक फॉर्म है। अब ऐसे जी एक्टिन के अंदर क्या होता है, पॉलीमराइजेशन होता है, एंड इसकी पॉलीमराइजेशन से फाइनली कुछ इस तरह का डायग्राम बनता है। तो आपको नहीं लग रहा है कि यहाँ पे जी एक्टिन की पॉलीमराइजेशन से क्या बन गया, जी एक्टिन के पॉलीमराइजेशन से क्या बन जाता है और एफ एक्टिन बन जाता है। और बाय बाय द वे इसमें पॉलीमराइजेशन के लिए जो एनर्जी है वो कहाँ से आती है, जीटीपी से आती है। वो आप चॉइस है, आप याद नहीं करना चाहो तो छोड़ो, कोई नहीं, इतना समझ आ गया। अब मुझे बताओ कि मैंने एफ एक्टिन कितने बनाए हैं, आप जरा डायग्राम देख के बताइए मैंने एफ एक्टिन आपको कितने बनाए हैं।
आपको नहीं लग रहा कि एफ एक्टिन दो बनाए और दोनों डीएनए के ऊपर, जैसे डीएनए के अंदर डबल हेलिकल स्ट्रक्चर नहीं होता है, वैसे एक दूसरे के ऊपर क्या हो जाते हैं, कॉइल्ड हो जाते हैं। तो आपको एफ एक्टिन कितने दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, दो दिखाई दे रहे हैं। और एफ एक्टिन फिलामेंटस एक्टिन खुद कैसे बनता है, जी एक्टिन के पॉलीमराइजेशन से बनता है। इतना समझ आ गया, ठीक है। अच्छा, फिर इसमें दूसरा इसमें होता है कौन सा, ट्रोपोमायोसिन। तो ये पार्ट दिखाई दे रहा है ट्रोपोमायोसिन। एंड ट्रोपोमायोसिन का काम क्या होता है, एक्टिन को आगे जाके कॉन्ट्रैक्शन के दौरान मायोसिन के साथ जोड़ना। तो लिख लोगे आप लोग, ट्रोपोमायोसिन का काम क्या होता है, it bind with myosin protein during muscles contraction, है ना। तो ये जो ग्रीन कलर वाला जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, इस ग्रीन कलर वाले पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रोपोमायोसिन। अब मुझे बताइए कि मैंने आपको ट्रोपोमायोसिन कितने दिखा रही हूँ, तो ट्रोपोमायोसिन भी आपको कितने दिखाई दे रहे हैं, दो दिखाई दे रहे हैं। ट्रोपोमायोसिन एक्चुअल में रिबन लाइक स्ट्रक्चर होता है, जो एफ एक्टिन के चारों तरफ क्या होता है, वो भी हेलिकली कॉइल्ड हो जाता है। एफ एक्टिन के चारों तरफ वो क्या होता है, हेलिकली कॉइल्ड हो जाता है। देखो अभी मसल्स तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं है ना, तो अभी एक्टिन जो है मायोसिन के साथ जुड़ना नहीं चाहिए, तो इसको रोकने वाला कौन होता है, ट्रोपोनिन। और बाय द वे अगर आप ट्रोपोनिन को अगर देखेंगे तो ट्रोपोनिन खुद बेटा ट्राइमेरिक प्रोटीन है, जिसके अंदर तीन सब यूनिट होती है। अभी तीन सब यूनिट कौन, ट्रोपोनिन आगे जाके किसके साथ जुड़ेगा, ट्रोपोमायोसिन के साथ जुड़ेगा। देखो ये जाके ऐसे जुड़ रहा है यहाँ पे, ये ऐसे जुड़ रहा है यहाँ पे। तो इसमें ट्रोपोनिन के अंदर कोई तो ऐसी बाइंडिंग साइट होगी जो इसको खुद को ट्रोपोमायोसिन के साथ जोड़ रहा है, है ना। तो इसको बोलते हैं हम TPT. TPT stand for TP, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा क्या, troponin tropomyosin. Troponin tropomyosin site हो जाएगी, जो इसको खुद को ले जाके किसके साथ जोड़ रहा है, ट्रोपोमायोसिन के साथ जोड़ रहा है। रेड कलर वाला पार्ट ग्रीन के साथ जुड़ रहा है ना, ठीक है। फिर एक इसके अंदर साइट होती है जिसको बोलते हैं TPI, and TPI stand for troponin inhibitory site. और इनिबिटरी साइट का काम क्या होगा, इनिबिटरी साइट का काम क्या होगा, है जो मसल्स रिलैक्स स्टेज में ट्रोपोमायोसिन को मायोसिन के साथ जोड़ने से रोकना। कोई बात नहीं, सब चीज़ें समझ आएगी। और एक इसके साथ और जुड़ता है टीपीसी, एंड टीपीसी होता है कौन सा, troponin calcium binding site, calcium बाइंडिंग क्या हो जाएगा? साइट। तो एक्चुअली हम बोल सकते हैं कि ट्रोपोनिन खुद एक प्रोटीन जो है वो कैसा होता है? ट्राइमेरिक प्रोटीन होता है, क्योंकि इसके अंदर कितनी? तीन सब यूनिट होती है। तो इस तरह से troponin plus tropomyosin plus F actin जुड़ के फिर फाइनली ये जो पूरा एंटायर स्ट्रक्चर बन रहा है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्टिन फिलामेंट, या फिर ये वाले कौन से फिलामेंट हो गए? थिन फिलामेंट हो गए। अब इसके बाद वैसे ये चीज़ आप तब तक याद रखना कि जब मसल्स का कॉन्ट्रेक्शन होता है तो कॉन्ट्रेक्शन में ध्यान रखना, जैसे जो मोटे लोग होते हैं ना वो क्विकली मूव नहीं कर सकते, बट पतले लोग तो बड़ी आसानी से कहीं भी भाग जाते हैं क्योंकि उनका वेट कम होता है। तो ध्यान रखना मसल्स कॉन्ट्रेक्शन के दौरान मोटे फाइबर मायोसिन बिल्कुल भी कहीं भी अपनी जगह से मूव नहीं करते हैं। मायोसिन जो है जहाँ है वैसे ही रहेगा। और यहाँ पे पतले फाइबर कौन? एक्टिन फाइबर। तो एक्चुअली यहाँ पे जो स्लाइड कौन करेगा? एक्टिन स्लाइड करेगा, मायोसिन स्लाइड नहीं करता है। और मैं बोल रही हूँ कि मायोसिन अगर स्लाइड नहीं कर रहा है तो कौन सा बैंड चेंज नहीं होगा कंट्रैक्शन के दौरान? है? तो यहाँ से लेकर यहाँ तक के बैंड को आप बोलते क्या हो? डार्क बैंड बोलते हो? हाँ, तो मसल्स कॉन्ट्रेक्शन के दौरान डार्क बैंड की लेंथ क्या रहेगी? कांस्टेंट रहेगी। और इसके अंदर देखो एक्टिन जो है वो स्लाइड करके ऐसे आ जाएगा, एक्टिन जो है वो स्लाइड करके एम लाइन तक आ जाएगा, एक्टिन जो है वो स्लाइड करके कहाँ तक आ जाएगा? एम लाइन तक आ जाएगा। तो मसल्स कॉन्ट्रेक्शन के दौरान क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि एच जोन गायब हो जाएगा? एच जोन क्या हो जाएगा? गायब ही हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और लाइट बैंड क्या हो जाएगा? जब ये वाला एक्टिन जो है वो स्लाइड करके इधर चला गया तो बेटा ये तो फिर कम नहीं हो गया, ये तो यहाँ से ये इधर चला गया और ये इधर चला गया, तो हम बोलेंगे आगे जाके कि इसके अंदर जो लाइट बैंड होता है वो भी डिसअपियर हो जाता है, डिसअपियर नहीं होता, उसकी भी लेंथ रिड्यूस हो जाती है, है ना। और दो जेड लाइन जो है वो फिर एक दूसरे की क्या होती है, पास में आ जाती है, ठीक है, कोई बात नहीं। चलो अब इसके बाद में हम पढ़ते हैं इसमें थिक फिलामेंट के बारे में। एंड थिक फिलामेंट को हम लोग क्या बोलते हैं? मायोसिन फिलामेंट, थिक फिलामेंट या फिर मायोसिन फिलामेंट। और मायोसिन फिलामेंट खुद एक बेटा मतलब ये एक डायमेरिक प्रोटीन है, मतलब इसके अंदर सब यूनिट कितनी होगी? इसके अंदर दो सब यूनिट होगी। और बाय द वे इसका खुद का स्ट्रक्चर देखोगे तो आपको टैडपोल जैसा दिखाई देगा। अब ये टैडपोल क्या होता है?
मेंढक का बच्चा।
<laughs> नहीं, सही बात है, मेंढक की लार्वा को हम क्या बोलते हैं? टैडपोल। और टैडपोल शेप क्या होता है? हैं? टैडपोल शेप का मतलब होता है जिसमें एक तो हेड हो और दूसरा जिसमें टेल हो। तो मेंढक का जो लार्वा होता है उसमें भी क्या होता है, एक तो हेड होता है और दूसरा tail, no neck, thorax, abdomen कुछ नहीं। हेड और टेल को मिला के हम क्या बोलते हैं? टैडपोल शेप बोलते हैं। लिख लो, नहीं पता है तो।
तो यहाँ पे थिक फिलामेंट जो है वो अगेन क्या होते हैं, डायमेरिक प्रोटीन होते हैं। आप डायमेरिक प्रोटीन जरा ध्यान से देखिए कैसे, तो इसका स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो इसमें एक आपको हेड दिखाई देगा एंड दूसरा मैंने इसमें बोला था क्या होती है, ये होता है टेल वाला पोर्शन। तो एक टैडपोल हो गया और इसमें मैंने बोला कि इसका शेप कैसा होता है, टैडपोल लाइक शेप होगा। एंड ये प्रोटीन क्या है, एक डायमेरिक प्रोटीन है। एंड डायमेरिक प्रोटीन मतलब इसमें ये टैडपोल लाइक स्ट्रक्चर भी कितने होंगे, इसमें आपको दो देखने को मिलेंगे। एक आपको ये दिखाई दे रहा है, देखो एक इसके बैक साइड में, तो यहाँ पे कितने टैडपोल लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं आपको, दो दिखाई दे रहे हैं, तो इसको बोलेंगे डायमेरिक। अच्छा, डायमेरिक के अंदर एक सिंगल को क्या बोला जाता है, मीरोमायोसिन। तो एक्चुअल में मीरोमायोसिन प्लस दूसरा मीरोमायोसिन, दोनों मीरो मतलब हाफ होता है ना, तो half plus half is equal to क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो meromyosin plus meromyosin is equal to myosin, है ना। तो इसमें एक सिंगल पार्ट को क्या बोल रहे हैं, वन सिंगल, अ, टैडपोल को क्या बोला जाएगा, मीरोमायोसिन बोला जाएगा। अब मीरोमायोसिन के अंदर देखो एक तो हेड वाला पार्ट है जो आपको गोल दिखाई दे रहा है, तो ये ग्लोबुलर पार्ट हो गया, और इसके अंदर एक टेल दिखाई दे रही है। अब ऑब्वियसली हेड वाला जो पार्ट होता है वो हैवी होगा, है ना। तो मीरोमायोसिन का ये वाला पार्ट, मीरोमायोसिन का हेड वाला जो पार्ट है वो हैवी होता है, दैट्स वाई इसको बोला जाता है हैवी मीरोमायोसिन। और एक सिंगल मीरोमायोसिन के अंदर जो टेल वाला पार्ट होता है वो हेड के कंपेरेटिवली लाइट वेट होता है, एंड लाइट वेट होने की वजह से इसको बोला जाएगा लाइट मीरोमायोसिन। टेल वाला पोर्शन लाइट मीरोमायोसिन और हेड वाला पोर्शन क्या हो जाएगा, हैवी मीरोमायोसिन। मीरोमायोसिन मतलब एक सिंगल मायोसिन, डायमेरिक है ना, तो एक सिंगल को हम बोलते हैं meromyosin. Meromyosin plus meromyosin is equal to dimeric protein हो जाएगा मायोसिन। कोई परेशानी इसमें नहीं। अच्छा, जो हेड वाला पोर्शन है इसके पास दो बाइंडिंग साइट होती है। अब कॉमन सेंस की बात है कि बेटा आगे जाके ये किसके साथ कॉन्ट्रैक्ट होगा, आगे जाके फ्यू-, फ्यूचर में ये कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है किसके साथ, एक्टिन के साथ। तो कॉमन सेंस की बात है कि मायोसिन के पास एक तो साइट होनी चाहिए जो आगे जाके इसको एक्टिन के साथ जोड़े, तो इसको बोलते हैं एक्टिन बाइंडिंग साइट। क्या बोलेंगे इसको, this is actin binding site हो जाएगा, ठीक है। और एक्टिन के साथ बाइंड करने के लिए इसको ज़रूरत होगी एनर्जी की, और वो एनर्जी कहाँ से आएगी? एटीपी से आएगी। तो कॉमन सेंस की बात है कि इसमें यहाँ पे कौन होगा? एटीपी आएगा और उसका ब्रेकडाउन होगा एडीपी और प्लस किसमें? फॉस्फेट के अंदर। तो इसका हेड वाला जो पोर्शन है, इस हेड वाले पोर्शन के पास कौन सी प्रॉपर्टी होती है? इसके पास प्रॉपर्टी होती है एटीपीएज एंजाइम की प्रॉपर्टी होती है। तो कॉमन सेंस की बात है कि एटीपीएज एंजाइम जो है वो यहाँ पे एटीपी को हाइड्रोलाइज करेगा और हाइड्रोलाइज करने से एनर्जी रिलीज होगी और एनर्जी रिलीज होने पर मायोसिन जो है वो एक्टिन के साथ जुड़ता है, है ना। तो इसका मतलब एक इसके साथ साइड कौन सी हो गई, यहाँ पे कौन आके बाइंड हो रहा है? एटीपी बाइंड हो रहा है ना, तो उसको बोला जाता है एटीपी बाइंडिंग साइट। तो हेड वाले पोर्शन में दो बाइंडिंग साइट दिखाई देगी। सेम ये दूसरा वाला जो टैडपोल है इसके अंदर भी क्या होगा, इसके अंदर भी एक बाइंड एक्टिन बाइंडिंग साइट होगी और एक क्या होगा, एटीपी बाइंडिंग साइट होगा। तो हेड वाले पोर्शन में क्या हो, आपको दो बाइंडिंग साइट दिखाई दे रही है एंड दोनों की स्पेलिंग ए से शुरू होगी, ए फॉर एक्टिन और A for ATP, actin binding site और एटीपी बाइंडिंग साइट। कोई परेशानी? तो अब तक ये बेटा मसल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट क्यों नहीं है, चलो इसके बारे में देखते हैं। और पता है टेडपोल का ओरिएंटेशन कैसा होगा, ये एग्जैक्टली ऐसे ऐसे प्रेजेंट होते हैं, जैसे ये पूरा मायोसिन का फिलामेंट बन गया, ठीक फिलामेंट बन गया। इसके अंदर देखो ये बीच में से कौन सी लाइन गुजरती है, यहाँ से एम लाइन गुजरती है, मायोसिन के मिड से गुजरती कौन सी, इस पूरे फिलामेंट के मिड से निकलती कौन सी, एम लाइन हो गई। और इसके अंदर ये आपको दिखाई दे रहा है इसका हेड वाला पोर्शन और ये वाला टेल वाला पोर्शन, ये हेड वाला पोर्शन, ये tail, head tail, head tail. तो मुझे बताइए हेड जो है वो यहाँ पे मेन एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, 90 डिग्री का एंगल। और जो टेल वाला पोर्शन है वो, वो तो मेन एक्सिस के पैरेलल प्रेजेंट है। मेन एक्सिस मतलब ये जो पूरा फिलामेंट है, इस फिलामेंट का ये होता है इसका एक्सिस, मेन एक्सिस। तो ये क्या हो जाएगा, मेन एक्सिस हो जाएगा। तो आप मुझे बताओ कि टेल तो मेन एक्सिस के क्या है, पैरेलली प्रेजेंट है। घर जाके लिख लेना इसको, ठीक है, एंड जो घर पे बैठे हो घर पे लिख लें इसको कि टेल वाले जो पोर्शन है वो क्या है, मेन एक्सिस के पैरेलल है। बट जो हेड वाला जो पोर्शन है वो यहाँ पे ध्यान रखना मेन एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, यहाँ पे ये एंगल बन रहा है 90 डिग्री का। और 90 डिग्री का एंगल होने की वजह से यहाँ पे मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो नहीं पा रही है, क्योंकि अगर आप इसको देखो तो ये ग्री-, ये वाले फिलामेंट कौन से, दिस इज एक्टिन फिलामेंट। और एक्टिन फिलामेंट को अंदर आने से किसने रोक के रखा है, है, हेड वाले पोर्शन ने रोक के रखा है ना, है ना। तो अब देखो मसल्स कॉन्ट्रेक्शन के दौरान क्या होगा, बहुत आसान सी चीज़ है। ये हेड वाला पोर्शन है, है ना, एंड ये नीचे मान लो कि टेल वाला पोर्शन है, और ये मान लो कि क्या है, एक्टिन फिलामेंट हो गया। अब एक्टिन को अंदर स्लाइड करना है, तो इसको बीच में हर्डल कौन क्रिएट कर रहा है, इसका हेड वाला पोर्शन, क्योंकि वो अभी क्या है मेन एक्सिस के 90 डिग्री के एंगल पे। अब जब मसल्स का कॉन्ट्रेक्शन होगा तो क्या होना चाहिए, इसमें इसके हेड वाले पोर्शन को जब एटीपी हाइड्रोलाइसिस करेगा और जब एनर्जी मिलती है तो इसके हेड वाले पोर्शन में क्या होगा, कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होगा। तो इसमें कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होने पर ये कुछ ऐसा होगा, ऐसे होने पर इसका जो हेड है वो डाउन हो जाएगा। हेड डाउन होते ही क्या होगा, एक्टिन अंदर की तरफ स्लाइड कर जाएगा और इस तरह से फिर ये स्ट्रक्चर ऐसा बन जाएगा। और बाय द वे देखो, ये इसकी एक्टिन बाइंडिंग साइट एक्चुअल में इधर होती है और एक्टिन तो इधर है, तो क्या ये बाइंड हो सकता है मायोसिन के साथ? नहीं ना। तो जब इसमें देखो अब कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होगा और कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होने पर देखो इसमें रोटेशन हो रहा है एंड रोटेशन होने पर ये हो रहा है, तो फाइनली क्या हुआ कि जो एक्टिन बाइंडिंग साइट ये वाली अब क्या हो जाएगी, इसमें एक्सपोज्ड हो जाएगी और एक्सपोज्ड हो जाने के बाद क्या होगा, एक्टिन जो है इसके साथ बाइंड हो जाएगा। ठीक है, तो हेड वाले की एक्टिन बाइंडिंग साइट यहाँ पे किसके साथ बाइंड होगा, ट्रोपोमायोसिन के साथ बाइंड हो जाएगा। कोई परेशानी इसमें? चलो मैं डायग्राम बना के दिखा देती हूँ। तो जब मसल्स का कॉन्ट्रेक्शन होगा तो फाइनली डायग्राम अब ऐसा बन जाएगा। तो इसमें मैं डायग्राम में यहाँ शो कर दूँ कि कॉन्ट्रेक्शन के दौरान क्या होगा, इसमें जो हेड है वो डाउन होगा, तो इसमें हेड डाउन होने के बाद फाइनली डायग्राम ऐसा बन जाएगा। तो ये तो पूरा फिलामेंट हो गया और इसके अंदर ये टेल वाला पोर्शन हो गया और ये दिखाई दे रहा है हेड, ये टेल वाला पोर्शन और ये दिखाई दे रहा है हेड, ये टेल वाला पोर्शन और ये दिखाई दे रहा है हेड। तो आप बोलोगे कि अब हेड भी कहाँ पे आ गया, parallel to main axis. Head भी कहाँ पे आ गया, पैरेलल टू मेन एक्सिस। और फिर ये दिखाई दे रहा है आपको एक्टिन और ये एक्टिन स्लाइड करके अंदर की तरफ आ गया। तो आपको नहीं लग रहा है कि हेड वाला जो पोर्शन है वो एक्चुअली मायोसिन और एक्टिन के बीच में एक ब्रिज बना रहा है, है ना? इसी को हम बोलते हैं क्रॉस ब्रिज फॉर्मेशन। क्या बोलेंगे इसको? हाँ, तो इसके अंदर जो हेड वाला जो पोर्शन है वो एक्चुअली एक्टिन और मायोसिन के बीच में क्या बना रहा है, ब्रिज बना रहा है, तो उसको बोलते हैं cross bridge formation. And cross bridge अगर बना हुआ है इसका मतलब मसल्स अभी क्या है, कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में है। अब जब क्या होगा आगे, आगे जब इसको अब एनर्जी जब और ज़्यादा नहीं मिलेगी, एटीपी का जब हाइड्रोलाइसिस नहीं होगा, बताऊंगी ऐसा क्यों होता है, जब इसको एनर्जी नहीं मिलेगी हेड वाले पोर्शन, तो हेड वाला जो पोर्शन है वो वापस क्या होगा, वापस जो है उसमें कॉन्फॉर्मेशनल चेंज आएगा। एंड कॉन्फॉर्मेशनल चेंज आने पर देखो ये एक्टिन को क्या कर रहा है, धक्का दे रहा है और बाहर की तरफ धकेल देगा, और देखो हेड जो है वापस ऐसे आ गया, पहले ऐसे था, ठीक है, अब ये वापस एक्टिन को इस तरह से बाहर धकेल देगा और वापस ये मेन एक्सिस के क्या हो गया, परपेंडिकुलर आ गया। इसी को हम आगे जाके क्या बोलेंगे, स्लाइडिंग फिलामेंटस थ्योरी, है ना, कि एक्टिन जो है वो मायोसिन के ऊपर स्लाइड कर रहा है, तो उसको बोलते हैं स्लाइडिंग फिलामेंटस थ्योरी। ध्यान रखना मायोसिन मूव बिल्कुल नहीं करता है। एक्चुअल में यहाँ पे स्लाइड कौन करेगा, एक्टिन स्लाइड करता है। मायोसिन तो मोटा फाइबर है बेटा, मोटे लोगों को दिक्कत होती है, वो मूव नहीं करते हैं जनरली, ठीक है, ऐसे याद रख लेना। बताइए कोई परेशानी है ना। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये यहाँ पे अभी तक एटीपी हाइड्रोलाइसिस क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इस एटीपीएज एंजाइम को काम करने के लिए चाहिए होता है कैल्शियम। आपने कभी सुना है एंजाइम के को फैक्टर होते हैं, है ना, तो इस एटीपीएज एंजाइम का जो को फैक्टर है वो कौन होता है, कैल्शियम। तो अभी कैल्शियम साइटोप्लाज्म के अंदर है ही नहीं, कहाँ चला गया? नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे मसल्स कॉन्ट्रेक्शन के बारे में, तब बताऊंगी। तो वो कैल्शियम अभी साइटोप्लाज्म में है ही नहीं, तो इसको कैल्शियम अवेलेबल नहीं होगा, और जब कैल्शियम अवेलेबल नहीं होगा तो फिर यहाँ पे एटीपी का हाइड्रोलाइसिस ही नहीं होगा, तो उस कंडीशन में हेड वाले पोर्शन में कोई कॉन्फॉर्मेशनल चेंज नहीं होगा। जब कॉन्फॉर्मेशनल चेंज भी नहीं होगा तो उस कंडीशन में यहाँ पे क्रॉस ब्रिज का फॉर्मेशन नहीं होगा, ठीक है। तो अब इसके बाद हम पढ़ेंगे कौन सा, मसल्स कॉन्ट्रैक्शन वाला पार्ट, ठीक है।